कल जो हुआ वो तो ऐसा लगा जैसे कि सत्ता मिलते ही पूरी की पूरी तरह काया पलट हो गया। कोई भाजपा का नेता बगल में सदन चल रहा था, कोई एक बार देखने तक हमें नहीं आए। बर्बरतापूर्ण तरीके से लाठीचार्ज, घेर करके शिक्षिकाओं को पीटा गया, उनको थाने में बैठा के रखा गया, उनके साथ दुर्व्यवहार तक हुई, उनको सड़क पर गिर गई, उन पर कई लोग मतलब भगदड़ की स्थिति हो गई, कई लोग चढ़ गए उनके ऊपर। हम लोगों को कल बहुत कष्ट हुआ है, बहुत पीड़ा हुआ है। ये व्यवहार हमने बिल्कुल उम्मीद नहीं की थी भाजपा से।
छटनी नीति है, हम उसका विरोध कर रहा है। सबसे पहले सरकार कहे कि पात्रता परीक्षा लेंगे।
नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने को लेकर पिछले कई महीनों से लगातार शिक्षक संघ आवाज उठा रहे हैं और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से बार बार ये मांग की जा रही है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ही गांधी मैदान से ऐलान किया कि सभी नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा मिलेगा, एक छोटी सी परीक्षा पास करनी पड़ेगी। लेकिन इस बीच शिक्षा विभाग की तरफ से एक निर्देश जारी होता है कि अगर तीन बार में भी अगर सक्षमता परीक्षा कोई नियोजित शिक्षक पास नहीं करता है तो उनकी नौकरी भी जा सकती है, उनकी नौकरी चली जाएगी। अब उसके बाद से ही शिक्षक संघ, नियोजित शिक्षक जो हैं वो काफी नाराज हैं और लगातार इस परीक्षा को ना करने को लेकर के मांग उठा रहे हैं और साथ ही साथ कह रहे हैं कि अगर परीक्षा करवाना भी है तो ऑनलाइन नहीं ऑफलाइन परीक्षा होनी चाहिए। बीते दिन नियोजित शिक्षकों ने गर्दनी बाग में धरना दिया, उसके बाद भाजपा दफ्तर पहुंचे थे सम्राट चौधरी से मिलने, लेकिन वहां की तस्वीरें निकलकर सामने आई जहां नियोजित शिक्षकों के ऊपर लाठियां बरसाई गई। याद कीजिए वो दिन जब भारतीय जनता पार्टी खुद नियोजित शिक्षकों के समर्थन में उतरी थी और उनके ऊपर उस वक्त लाठियां बरसाई गई थी। और कल जब भारतीय जनता पार्टी सत्ता में है और भारतीय जनता पार्टी से मिलने के लिए जब नियोजित शिक्षक गए तो उनके ऊपर फिर से लाठियां बरसाई गई। सरकार बदल रही है, विपक्ष बदल रहे हैं, लाठियां जो है बावजूद चल रही हैं आप लोगों पर। हमारे साथ नियोजित शिक्षक और शिक्षक संघ के नेता केशव जी हैं और अमित विक्रम हैं। अमित विक्रम जी, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि आपको याद होगा भारतीय जनता पार्टी आप लोगों के लिए सड़क पर उतरी थी, उनके ऊपर लाठियां बरसाई गई थी, लेकिन कल जब आप भारतीय जनता पार्टी के बाहर गए मिलने के लिए तो फिर आप लोगों पर लाठियां बरसाई गई, क्या कहेंगे?
देखिए, आज से ठीक सात महीने पहले तेरह तारीख वो भी था, तेरह जुलाई के दिन, भाजपा ने पूरे जोशो जुनून के साथ शिक्षकों के पक्ष में विराट सभा की, रैली करनी चाहिए, घेराव करना चाहा और उन पर लाठियां बरसी। और हमारी संवेदनाएं उस वक्त उनके लिए बहुत ही ज़्यादा थी। उनके एक नेता जहानाबाद जिले की उनकी मौत भी हो गई थी और हम आज भी कृतज्ञ हैं उन नेताजी के प्रति, उनकी जो शहादत हुई उसके प्रति हम सभी लोग अपनी कृतज्ञता और आभार प्रकट करते हैं। लेकिन कल जो हुआ वो तो ऐसा लगा जैसे कि सत्ता मिलते ही पूरी की पूरी तरह काया पलट हो गया, नीति और नियत दोनों बदल गई।
नीति तो आप बाद में बदलते, कम से कम आपकी जो नियत थी, आप बुला करके जो बात करते थे पहले, याद कीजिए तेरह जुलाई को आपने आंदोलन से पहले सभी शिक्षक संघों को तीन तीन बार बुलाया, फोन कर करके हमें बुलाया जाता था कि आइए अमित जी, आइए केशव जी, आइए राजू जी, आइए आनंद जी, हम लोग वार्ता करेंगे आपसे, आपके मांग को सुनेंगे, समझेंगे और आपके लिए हम लड़ेंगे। और जब सत्ता में आए, हम उन्हीं मांगों को, कोई नई मांग नहीं है, बिना शर्त राजकर्मी उस वक्त भी था, आज भी है, बिना शर्त राजकर्मी की मांग जब हम उनके समक्ष बस कहने गए थे, हम अपनी बात पहुंचाने गए थे कि दिन भर हम शांतिपूर्ण ढंग से सत्याग्रह आंदोलन पर बैठे रहे, कोई वार्ता की पेशकश नहीं हुई, कोई भाजपा का नेता बगल में सदन चल रहा था, कोई एक बार देखने तक हमें नहीं आए। तो हम बस अपनी मांग, अपनी पीड़ा उनको सुनाने गए थे कि आप वो दिन याद कीजिए जब आप हमें फोन करके बुलाते थे, और एक आज का दिन है, बगल में हम लोग दिन भर भूखे प्यासे बैठे रहे, आप देखने तक नहीं आए। तो उस पीड़ा को हम बताने गए तो वहां पे हमारे साथियों के साथ क्या हुआ, वही हुआ जो तेरह जुलाई को भाजपा नेताओं के साथ हुआ था। बर्बरतापूर्ण तरीके से लाठीचार्ज, घेर करके शिक्षिकाओं को पीटा गया, उनको थाने में बैठा के रखा गया, उनके साथ दुर्व्यवहार तक हुई, उन सड़क पर गिर गई, उन पर कई लोग मतलब भगदड़ की स्थिति हो गई, कई लोग चढ़ गए उनके ऊपर। तो सोचिए ऐसी पीड़ा और ऐसी कष्ट इस सरकार में, वही सरकार जो खुद हमारे लिए सड़क पर थी। हम लोगों को कल बहुत कष्ट हुआ है, बहुत पीड़ा हुआ है। ये व्यवहार हमने बिल्कुल उम्मीद नहीं की थी भाजपा से, हमने सोचा नहीं था कि जो पार्टी सत्ता से आने से पहले हमारे लिए सड़क पर संघर्ष करती है, लाठियां खाती है, इनके सांसद, इनके विधायक, वरिष्ठ नेता हमारे लिए लाठियां खाए थे, अस्पताल में भर्ती हुए थे, वही स्थिति आज शिक्षकों की हो गई। बस सत्ता का फेर था, विपक्ष में थे तो खुद लाठियां खा रहे थे, सत्ता में आए तो आज उन्हीं शिक्षकों को इन्होंने पर लाठियां बरसा दी। तो हम लोग बिल्कुल ही निराश हैं, हताश हैं और बहुत पीड़ा पहुंची है हमें भाजपा के इस व्यवहार से।
चलिए, हमारे साथ केशव जी भी हैं। केशव जी, जब कल लाठीचार्ज हुई तो आप भी मौजूद थे वहां पर, क्या हुआ?
जी, हम भी मौजूद थे वहाँ, कोई खास नहीं हुई। हम लोग चूंकि गर्दनी बाग में हम लोग का विधानसभा का घेराव था, वहाँ हम लोग बिल्कुल दिन भर शांतिपूर्ण किए। जब हम लोग को वार्ता के लिए पाँच बजे तक कोई नहीं बुलाया, वहाँ मजिस्ट्रेट हम लोग ले गए मुख्य सचिव के यहाँ, उन्होंने कोई वार्ता नहीं की। हम लोग मुख्य सचिव के यहाँ गए वार्ता के लिए, यहाँ से कहा जाता रहा लगभग एक बजे से ही कि आप लोग की वार्ता मुख्य सचिव से कराई जाएगी। जब पाँच बजे गए, मुख्य सचिव ने कहा कि नहीं, हमको जाना है सिंचाई विभाग से, हमको फोन आ गया। हमको ये बात समझ ही नहीं आया कि ये बिहार के कौन सिंचाई विभाग के पदाधिकारी है जो मुख्य सचिव को अपने आप बुला लेते हैं, वो मुख्य सचिव के यहाँ नहीं आते हैं और चले गए और कोई वार्ता नहीं हुई। तब हम लोग कहे कि भाई कहीं तो अपनी मांग रखनी है। तो जो भाजपा अभी सात माह पहले हम लोग के लिए ग्राहक बंगला चौराहे पर पिटाए थे, शहादत दिए थे, आज वो सरकार में है, आज वो उनके दो दो उप मुख्यमंत्री हैं। हम लोगों ने कहा कि चल के उनको मांग पर दीजिए, बात कीजिए। हम लोग शांतिपूर्ण ढंग से वहां आए, लगातार हम लोग करीब बीस पच्चीस मिनट तक अड़े रहे कि भाई उप मुख्यमंत्री जी से बात करा दीजिए, दो मिनट बात करा दीजिए, लेकिन कोई बात नहीं कराया। उसके बाद उप मुख्यमंत्री जी टाइम दिए कि पंद्रह तारीख को हम दो बजे मिलेंगे। हमने कहा भी कि पंद्रह को हाउस भी है, तो उन्होंने कहा कि फिर भी हम मिल लेंगे आप लोग से। उसके बाद हम लोग जब जाने लगे तभी एक पदाधिकारी वहां आए, शायद डीएसपी रैंक के थे, उन्होंने उतरा और तुरंत लाठीचार्ज कर दिया, कॉलर पकड़ के खींचने लगा, कहा तुम लोग मास्टर को बड़का नेता बनने का शौक है, धर के ले चलो इसको। और इसी बीच में हमारी दो तीन महिला बहनें गिर भी गई, पुरुष भी गिर गए।
आपको भी चोट लगा?
हाँ बिल्कुल चोट लगा हम लोग को, सबको मारा, चूंकि आगे से मारता तब ना लोग भागता, पीछे से ही लाठीचार्ज हुआ। जैसे हम लोग ऐसे थे, पीछे से दे दनादन दे दनादन लाठीचार्ज कर दिए, कालर पकड़ के खींचने लगे, उठा के पटक।
कहाँ पे मार खाए आप लोग?
भाजपा कार्यालय के ठीक गेट के सामने।
तो कुछ महीना पहले तो भाजपा वाले लोग ही आप लोग के चक्कर में मार खाए थे।
अब यही तो समझ में नहीं आ रहा है कि उस शिक्षक के चक्कर में भोज खाए, भो, मार खाए थे कि अपने वोट के चक्कर में खाए थे। अगर शिक्षक के चक्कर में खाए रहते तो निश्चित रूप से शिक्षकों के साथ सहानुभूति दिखाते हुए वो करते। हाँ, कल सम्राट चौधरी जी ने यह बात जरूर कहा है कि कोई शिक्षक नहीं हटेगा, लेकिन जब हम लोगों ने मांग पत्र उनको देना चाहा तो उन्होंने मांग पत्र भी नहीं लिया और न ही आगे कोई बात हुई। तो इसलिए
परेशानी कहाँ है इस परीक्षा को लेकर के? एक सवाल उठ रहा है बार बार कि परेशानी कहाँ है?
देखिए, यही बात हम समझाना चाह रहे हैं। हम लोग कभी परीक्षा का विरोध नहीं किए, हम लोग कभी नियमावली का विरोध नहीं किए, हम सिर्फ सरकार की जो छटनी नीति है, आज जो बड़ी बड़ी कंपनियां जो अडानी अंबानी छटनी नीति अपनाई है, उस तरह से जो ये सरकार की छटनी नीति है, हम उसका विरोध कर रहे हैं। सबसे पहले सरकार कही कि पात्रता परीक्षा लेंगे, लोगों ने दिया, पास किया। फिर कही कि नहीं, जो बिना पात्रता के पास है उसकी दक्षता लेंगे, हम लोगों ने दक्षता परीक्षा दिया, अस्सी परसेंट नब्बे पंचानवे परसेंट नंबर लाया, पास किया। सरकार 2006 में नियमावली बनाई, कही कि आपकी सेवा 60 साल तक के लिए है, अन्य कुछ सुविधाएं भी दी। फिर 12 में नियमावली बनाई, कही कि आपकी सेवाएं 60 साल के लिए है। 2015 में हम लोग को बाजाबता सरकार चाइनीज वेतनमान दे दी, जो शिक्षक का वेतनमान वो नहीं दिया, जो चपरासी के वेतनमान है वो दिया, लेकिन दिया उसमें कुछ वरीयता के आधार पर अंतर भी किया। बीस तो बार बार सरकार कह रही है, हमारा सबसे मुख्य मांग यही है कि जो आपने हमको 2006 में दे दिया है, जो हमने 2012 में दे दिया है, जो 15 में दिया है, जो 20 में दिया है, हमें ऐच्छिक स्थानांतरण सरकार दे चुकी है, महिलाओं को, दिव्यांग को, और साथ में हम लोग को भी दे चुकी है। हम लोग को प्रमोशन का लाभ नौकरी से जो बेसिक ग्रेड में उनको आठ साल के बाद स्नातक ग्रेड में, जो स्नातक में है उनको पांच साल के बाद।
इस परीक्षा में प्रॉब्लम क्या है? मान लीजिए आपको
यही यही मेन प्रॉब्लम है ना कि आप बार बार अब कह रहे हैं कि वो सब खत्म, जब आवा तबे से शुरू, जब आवा तबे से शुरू, ऐसा तो रहेगा। उसमें लिखा है कि जिस दिन आप विद्यालय योगदान कीजिए उस दिन, तो आखिर परीक्षा हमारा किस लिए? आज आप बीपीएससी, हमारा मांग है उसमें जो पांच आईएएस अफसर हैं यूपीएससी से, वो पांचों एकदम मामूली बीपीएससी का परीक्षा उनके लिए है, दे, वो पांचों पास कर जाए और उसके बाद जो परीक्षा हम लोग से लेना है सो ले ले। आखिर किसी बीपीएससी का दोबारा परीक्षा नहीं, यूपीएससी का दोबारा नहीं, मास्टरे के बार बार परीक्षा आखिर क्यों? इसलिए हम लोग उनकी इस नीति का विरोध कर रहे हैं।
चलिए जी अमित,
कुछ सैद्धांतिक विरोध है। आप समझिए कि परीक्षा किस लिए हो रही है, राज्यकर्मी के दर्जा के लिए। परीक्षा का नाम क्या रख दिया गया? सक्षमता परीक्षा। सक्षमता शब्द का मतलब क्या होता है कि आप यह जांचेंगे कि हम सक्षम हैं कि नहीं हैं। तो क्या इतने दिनों से मैं 10 साल से पढ़ा रहा हूं, हमारे बड़े भाई 20 साल से पढ़ा रहे हैं, क्या हम लोग अक्षम थे, योग्य नहीं थे इतने सालों से जो पढ़ा रहे थे? आप सक्षमता परीक्षा लेना चाह रहे हैं, क्या संदेश आप जनता को देना चाह रहे हैं? यही कि बिहार के नियोजित शिक्षक सक्षम नहीं है, योग्य नहीं है। हम इनकी सक्षमता का जांच करेंगे तब बताएंगे इसमें से कौन योग्य है कौन अयोग्य है। तो 20 साल जो हमने पढ़ाया, 10 साल जो पढ़ाया, तो हम क्या बच्चों का भविष्य बर्बाद कर रहे थे? आप जनता को यही संदेश देना चाहते हैं। याद कीजिए, आज से 6 महीने पहले विद्यालयों में शिक्षक नहीं थे। इतनी जो वैकेंसी की बात आज सब लोग कर रहे हैं कि हमने 3 लाख वैकेंसी दी, 2 लाख वैकेंसी दी। अच्छा, ये वैकेंसी कहां से आई? पद खाली था ना, तभी तो वैकेंसी आई। तो इन खाली पदों पर कौन काम कर रहा था? हम ही काम कर रहे थे। जो प्राइमरी शिक्षक थे वो प्लस टू के बच्चों को पढ़ा रहे थे, जो प्राइमरी शिक्षक थे वो स्नातक स्तर के जो शिक्षक होते हैं उनका काम कर रहे थे। और आज जब बहाली हो गई है, शिक्षक भरपूर हो गए हैं, तो हमको सम्मान देने के बदले हमारी सक्षमता परीक्षा ली जा रही है, हमारी योग्यता पर प्रश्न खड़ा जा रहा है। परीक्षा का किसी ने विरोध नहीं किया। आप परीक्षा का नाम रख सकते थे ना कि राजकर्मी प्रवेश परीक्षा, राजकर्मी लेटरल एंट्री एग्जामिनेशन, लेकिन सक्षमता नाम क्यों रखा? कहीं ना कहीं जो मंशा है वो नियोजित शिक्षकों को बदनाम करने की है। सरकार ये चाहती है कि जनता के समक्ष हम नियोजित शिक्षकों का मोरल डाउन रखें और इनको बदनाम करें, जबकि हकीकत यह है कि हमने अपने खून पसीने से विद्यालय में गरीब परिवार के बच्चों को हमने पढ़ाया है, उनको सींचा है, और आज जब उचित हक की मांग हमने की है तो हमारी सक्षमता पर, हमारी योग्यता पर प्रश्न खड़े कर रहे हैं।
चलिए एक एक एक, एक, एक आखिरी सवाल ले लेंगे। कल जब मिलेंगे आप दोनों सम्राट चौधरी से, आप लोग मिलेंगे, संख्या काफी रहेगी आप लोगों की, क्या मांग रहेगा सम्राट चौधरी के सामने?
एकमात्र मांग है बिना शर्त राजकर्मी का दर्जा। ये जो परीक्षा नहीं होनी चाहिए।
मतलब परीक्षा नहीं होनी चाहिए।
परीक्षा अगर होती है तो उसका नाम सक्षमता के बदले आपको लेटरल या प्रमोशन या विभागीय परीक्षा आप रखिए, और उसके बाद आप जब प्रमोशन के लिए एग्जाम लेंगे तो जो हमारा कंटिन्यूटी है सर्विस का वो आप दीजिए। हम 10 साल से 20 साल से काम कर रहे हैं और आप कहेंगे आप नए पे स्केल पे स्टार्टिंग से शुरू कीजिए, ये नहीं होगा। हम 9वें इंडेक्स पर हैं या 13वें इंडेक्स पर हैं, तो हमारा वेतन संरक्षण हमको इंडेक्स के हिसाब से मिलना चाहिए। ये नहीं कि कुल वेतन बराबर रहेगा तो फिर क्या फायदा परीक्षा देने का। और सुनिए, ये जो 3 जिलों का हमको विकल्प दिया जाए, 3 जिले में चल जाइए। अब बताइए इनकी उम्र है कि ये अपना घर परिवार छोड़कर दूसरे जिले में चल जाएं, इनके बाल बच्चों का क्या होगा, मेरे परिवार का क्या होगा? परिवार को छोड़ करके दूसरे दूसरे जिले में जाने की बात कर रहे हैं, जबकि 2020 नियमावली प्रावधान था ऐच्छिक स्थानांतरण का, ये अनिवार्य स्थानांतरण क्यों किया जा रहा है, जबरन क्यों दूसरे जिलों में भेजा जा रहा है? ये सब चीज अगर खत्म हो जाती है और फिर प्रमोशन और वेतन वृद्धि के साथ किसी परीक्षा की बात होती है, तब उस पर हम लोग विचार कर सकते हैं। लेकिन वर्तमान परिस्थितियों में परीक्षा के हम लोग बिल्कुल खिलाफ हैं।
चलिए, तो अमित और केशव थे हमारे साथ और कल की आप बीती इन्होंने बताई कि कल किस तरीके से इनके ऊपर लाठियां बरसाई गई, कल दिन भर क्या प्रकरण चला। उसके बाद सम्राट चौधरी से जब कल मिलेंगे, बिहार के उप मुख्यमंत्री, नए नवेले उप मुख्यमंत्री से जब कल मिलेंगे तो क्या मांगे रखी जाएंगी, वो भी अमित ने अभी Bihar Tak के जरिए बताया है। कैमरामैन नदीम आलम के साथ अनिकेत कुमार, Bihar Tak, पटना।